दोस्तों, करार हुआ MARUTI और TOYOTA के बीच में, जहां पे दोनों कंपनीज ने डिसाइड किया कि वो अपने प्रोडक्ट्स को एक दूसरे के शोरूम में बेचेंगे रीब्रांड करके। रीब्रांडिंग का क्या मतलब हुआ? मतलब TOYOTA की कोई गाड़ी होगी वो MARUTI showroom में भेज भेज दी जाएगी, TOYOTA के प्लांट में बनी, लेकिन बिकी MARUTI के शोरूम में, ठप्पा लगा हुआ MARUTI का। ऐसी MARUTI के प्लांट में कोई गाड़ी बनी वो TOYOTA के शोरूम में बेची गई और उस पर ठप्पा लगा था TOYOTA का। लेकिन वो गाड़ियां सिमिलर है, एक दूसरे से काफी मिलती है, उनके अंदर सेम टेक्नोलॉजी यूज करी गई है, सिर्फ ठप्पे का अंतर दोनों गाड़ियों में देखने को मिलेगा। तो पिछले कुछ समय से मैं काफी घूम रहा हूं, मतलब पिछले दो महीने की बात करोगे तो TOYOTA और MARUTI के शोरूम्स में खूब धक्के खाए हैं। तो एक बात जो मेन रीजन है इस करार के पीछे का वो क्लियर हो गया और वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। दोस्तों, अगर करंट सिनेरियो की बात करें तो TOYOTA के शोरूम में जैसे ही हम जाते हैं तो एक बात बहुत क्लियर हो जाती है, एविडेंट हो जाती है कि TOYOTA के पास में इस करंट सिनेरियो में बड़ी गाड़ियां काफी सक्सेसफुल ही है, जो कि कस्टमर ने ढंग से अपना रखी है और उनकी डिमांड एकदम रेगुलर चल रही है। वो है इनोवा क्रिस्टा, या फिर थोड़ा सा और ऊपर आगे जाते हैं तो आपको फॉर्च्यूनर मिल जाती है। इन गाड़ियों की मार्केट में एक भयंकर रिलायबिलिटी और अच्छी पहचान बनी हुई है। लेकिन अगर लोअर सेगमेंट की बात करोगे, एंट्री लेवल सेगमेंट की बात करोगे, TOYOTA के पास हाल फिलहाल में कोई सक्सेसफुल मॉडल नहीं है। हाँ, उनके पास इटियोस है, लिवा है, लेकिन काफी समय से इनके अंदर कुछ नया चेंज नहीं किया गया। सिमिलरली अगर हम MARUTI के अंदर जाते हैं तो आपको पैसेंजर कार सेगमेंट में जो लोअर सेगमेंट है, बारह लाख या उससे नीचे की गाड़ियां हैं, वहां तो आपके पास ऑप्शन मिल जाते हैं। एकदम शुरुआत में तो आठ सौ मिलती है आपको, ऑल्टो एट हंड्रेड मिलती है, ये जो कि मार्केट में इंडिया में रूल कर रही है। जैसे जैसे मूव करते हैं आपको अपर एंड के ऊपर सियाज या फिर एस क्रॉस मिल जाती है, लेकिन उसके ऊपर MARUTI आपको कोई भी मजबूत दमखम वाली एस यू वी उपलब्ध नहीं करा पाता। अब ऐसी कंडीशन के अंदर दोनों कंपनीज ने सोचा कि एक तरीका तो ये रहा कि हम वापस से रिसर्च एंड डेवलपमेंट करें, MARUTI एसयूवीज डेवलप करने की कोशिश करें, कोई मजबूत प्रोडक्ट लेके आए, और TOYOTA लोअर सेगमेंट के अंदर कुछ पैसेंजर कार्स के ऊपर वापस से are and D करे, उनको ट्राई करे, मार्केट में टेस्ट करे और वहां पे फिर से लॉन्च करे। इसके पीछे काफी खर्चा होता, बहुत ज्यादा ज्यादा मेहनत लगती और होता हो सकता है कि सक्सेसफुल भी ना होते। तो इसीलिए दोनों कंपनी ने दिमाग लगाया और एक सोल्यूशन निकाला कि यार क्यों ना जो सक्सेसफुल प्रोडक्ट्स हैं मार्केट में उन्हीं को रीब्रांड करके अपने शोरूम में बेच देते हैं, सामने वाले को कुछ मुनाफा दे देंगे और साथ में मुनाफा कुछ अपने पास रख लेंगे, विन विन सिचुएशन बन जाएगी। और इसके तहत MARUTI ने कहा कि यार हम जो गाड़ियां बनाते हैं पैसेंजर व्हीकल्स जो मार्केट में अच्छे चल रहे हैं वो एक एक करके तुम्हारे शोरूम में तुम्हारे नाम से बेचना शुरू करते हैं, और ऐसे ही जो आप अच्छे बड़े व्हीकल्स बनाते हैं वो आप हमारे शोरूम में बेचना शुरू करो, हमें भी कंप्लीट रेंज ऑफ प्रोडक्ट मिल जाएगा और आपको भी कंप्लीट रेंज ऑफ प्रोडक्ट मिल जाएगा। अब एक कंप्लीट रेंज ऑफ प्रोडक्ट्स मिलना इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट के अंदर काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है? दोस्तों, हिंदुस्तान में बिकता है गाड़ी बिकने से पहले ट्रस्ट, भरोसा। एक कस्टमर है जिसने एक छोटी गाड़ी खरीदी, ऑल्टो एट हंड्रेड खरीदी, थोड़े समय बाद वही अपग्रेड करके दूसरी बड़ी गाड़ी खरीदेगा, फिर तीसरी उससे बड़ी गाड़ी खरीदेगा। हो सकता है अगर ट्रस्ट अच्छा है तो पूरे परिवार में बाकी लोगों को भी रेफर करे, अलग अलग तरह की गाड़ियों की डिमांड करेंगे वो। अगर एक ही शोरूम पे कंप्लीट सेगमेंट, मतलब सारी तरह की गाड़ियां मिलने लगे, तो एक ही शोरूम पे एक ही ब्रांड का बनाया हुआ ट्रस्ट मार्केट को ढंग से पेनिट्रेट कर पाएगा।
तो इसीलिए MARUTI चाह रहा है कि उनके पास कंप्लीट रेंज ऑफ प्रोडक्ट्स आ जाए, TOYOTA भी चाह रहा है कि उनके पास कंप्लीट रेंज ऑफ प्रोडक्ट्स आ जाए। और इसकी शुरुआत जैसा कि आप जानते हैं glanza से हो भी चुकी है। अब कस्टमर को इससे फायदा है या नुकसान है ये देख लेते हैं। कस्टमर को डेफिनेटली इससे फायदा है। अगर मैं एक MARUTI का व्हीकल ओन करता हूँ, एक गाड़ी खरीदी, थोड़े समय बाद उसको एक्सचेंज करके दूसरी गाड़ी लेना चाहता हूँ, कंपनी की बहुत सारी स्कीम्स होती है जहाँ पे एक्सचेंज बोनसेस होते हैं, सेम शोरूम है जहाँ पे मैं सालों से सर्विस करा रहा हूँ, मेरा एक रिलेशनशिप बिल्ड हो चुका है, मैं जानता हूँ वहाँ पे किस तरह से सर्विस होती है, कैसे काम होता है। मैं सेम जगह पे गया और मुझे TOYOTA की टेक्नोलॉजी से बनी हुई गाड़ी मिल जाती है, तो वो क्यों ना लूँ। और साथ ही के साथ कुछ जगहों पे तो ऐसा भी देखने को मिला है जहां पे कंपनी ये दोनों कोलैबोरेट कर रही है और ट्राई कर रही है कि MARUTI के भी गुण रख लें और TOYOTA के भी अच्छे गुण रख लें, इन दोनों कंबाइन करके एक प्रोडक्ट के ऊपर डालें ताकि प्रोडक्ट और बेहतर बन जाए। जैसे कि अगर बात करते हैं TOYOTA के प्रोडक्ट को MARUTI के शोरूम में बेचने के, तो उसको TOYOTA की रिलायबिलिटी तो मिलेगी, साथ में MARUTI का सर्विस नेटवर्क भी मिल जाएगा, तो एक विन विन सिचुएशन बन जाएगी कस्टमर के लिए। तो एक कस्टमर के लिए भी बेहतर है, दोनों कार कंपनीज के लिए भी बेहतर है। और यही सोचते हुए उन कंपनी ने ट्राई किया है कि ये गाड़ियों को बेचे। नुकसान क्या हो सकता है? नुकसान इन कार कंपनीज को ये हो सकता है कि फॉर एग्जांपल एक गाड़ी जो कि MARUTI में हिट है, अगर उसी गाड़ी को TOYOTA के शोरूम में बेचना शुरू कर दो तो हो सकता है कस्टमर TOYOTA के शोरूम पे जाना शुरू कर दे, MARUTI के शोरूम पे ना आए। तो ये एक छोटा सा रिस्क है जो ये कार कंपनीज ले रही है, but I am very sure काफ़ी सोचा देखा भला जाना हुआ ये पूरा कदम रहेगा। एंड I hope अंत में कस्टमर की जीत हो, कस्टमर के पास ज़्यादा ऑप्शन हो और कस्टमर खुश रहे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में सिर्फ इतनी ही जानकारी। अगले वीडियो में हम बात करने वाले हैं glanza vs baleno के बारे में और देखेंगे इन दोनों गाड़ियों में कौन सी बेहतर है, कौन सी आपको चुननी चाहिए। आज के वीडियो में इतना ही। सीखते रहिए, सिखाते रहिए। टेक केयर एंड जय हिंद।